कि नबस्कार साथियों संसवत का यह सत्र अत्यनत महत्पपून है एक सबस्कार मान रहा है हिस तान में कि चारों दिशाओं मैं से इस आज़ादी के अमरित महत्पपून की निमित रचनात्मक, सकारात्मक, जन हित के लिए, राष्ट्र हित के लिए, सामान्य नागरिक, अनेक कारकम कर रहे हैं, कदम उठा रहे हैं और आजहदी के दिवानों ने, जो सपने देखे थे, उन सपनों को पूरा करने के लिए, सामान्य नागरिक भी इस देश का, अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है, ये खबरें, ये अपने आप में भारत के उजवल भविश्य के लिए, सुप संकेत है, कल हमने देखा है, पिछले दिनों, सम्विधान दिवस भी, नए संकल्प के साथ, सम्विधान के स्पिरिट को चरितार्थ करने के लिए हर किसी के दाईत्व के समन्द में, पूरे देश ने एक संकल्प किया है, इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे, देश भी चाहेगा, देश का हर सामन्य नागरिक चाहेगा, कि भारत का संसत का ये सत्र और आगे वाने आजवाले भी सत्र, आज़ादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरीट था आज़ादी के अमरुत महुत्सब का जो स्पिरीट है उस्पिरीट के अनुकूल संसद भी देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगति के लिए नए उपाएं खोजें और इसके लिए यह सत्रा बहुत ही विचारों की समरुद्धि वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्मक निर्णवा वाला बने मैं आशा करता हूँ कि भविश्य मैं संसथ को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रिबिशन किया उस तराजू पे तोला जाए नकी किसने कितना जोर लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया कि यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसथ में कितने घंटे काम हुआ कितना सकालत्मक काम हुआ हम चाहते हैं कि सरकार हर विशेपर चर्चा करने के लिए तयार है खुली चर्चा करने के लिए तयार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए तयार है और आज़ादिक अम्रुक्त भावत्साओं में हम ये भी चाहेंगे कि सवाल भी हो सवाद में शांती भी हो हम चाहते हैं सवाद में सरकार के खिलाप सरकार की नीतियों के खिलाप जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसत की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की युवापीडियू को काम आए पिछले सत्र के बाद कोरोना की विकट परिश्थिती में भी देश ने सौ करोर से अधीक डोजीच कोरोना वैक्सिन और अब हम देड़ सो करोर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं नए वेरियन की खबरें भी हमें और सतर करती हैं और सज़क करती हैं मैं साउसक के सभी साथ्यों को भी सतरक रहने के लिए प्रार्षना करता हूं आप सभी साथ्यों को भी सतरक रहने के लिए प्रार्षना करता हूं क्योंकि आप सब का उत्तम स्वास्त देश स्वास्व का उत्तम स्वास्त ऐसी संकट की घड़ी में हमारी प्रात्विक्ता है देश के असी करोर से अधिक नागरीकों को इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलीफ नहों हो इसलिए प्रधान मंत्री गरीब के लियान योजना से अनाच मुप्त में देने की योजना चल रही है अब इसे मार्च दो हजार बाइस तक समय आगे कर दिया गया है करिब 2,60,000 करोड रुपिय की लागत से अच्छी करोड से अधिक देश वासियों को गरीब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंता की गई है मैं आशा करता हूं कि इस सत्र में देश वित के निर्णे हम तेजी से करें मिल जुल करके करें सामान मानुई की आशा अपेक्षाओं को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा हैं बहुत बहुत धन्यवाद झाल